तो दोस्तों इंडो पैसिफिक में जहां पे चाइना को काउंटर करने के लिए भारत, जापान, ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका ने मिलकर क्वाड का गठन किया है, तो वहीं पे अब बताया जा रहा है कि अरेबियन सी और गल्फ में संभावित खतरे को टैकल करने के लिए एक QUAD 2.0 का भी गठन किया जाएगा। और दोस्तों यहाँ पे जो QUAD 2.0 का जिक्र किया जा रहा है उसमें भारत और अमेरिका तो रहेगा ही, साथ में रहेगा दो महत्वपूर्ण और देश मतलब Israel और यूनाइटेड अरब अमीरात। दोस्तों बताया जा रहा है कि India के foreign minister doctor S Jaishankar और Israel के फॉरेन मिनिस्टर Yair Lapid के मुलाकात के बाद इन दोनों का मुलाकात यूनाइटेड अरब अमीरात के foreign minister Abdullah bin Zayed Al Nahyan और US के फॉरेन सेक्रेटरी एंटनी ब्लिंकन के साथ होगा। दोस्तों ये चार देश मिलकर एक नया क्वाड का गठन कर सकता है, जो कि संभव इसीलिए ही हो पा रहा है क्योंकि साल 2020 में Abraham एकॉर्ड के ऊपर अमेरिका, यूनाइटेड अरब अमीरात और Israel का हस्ताक्षर हुआ था। बेसिकली इस एकॉर्ड के ऊपर हस्ताक्षर होने के बाद यूनाइटेड अरब अमीरात और Israel के बीच में रिश्ता नॉर्मल होने शुरू हुआ और बताया जाता है कि सितंबर 2020 के बाद दोनों देशों के geo-political map मिडिल ईस्ट में ट्रांसफॉर्म भी हो चुका है। दोस्तों बताया जा रहा है कि सोमवार के दिन चारों देशों के फॉरेन मिनिस्टर मतलब भारत के, यूनाइटेड अरब अमीरात, Israel और अमेरिका के फॉरेन मिनिस्टर एक virtual conference में एकत्रित हुए। बेसिकली इस virtual conference को India के foreign minister doctor S Jaishankar के द्वारा Israel से अटेंड किया गया था क्योंकि वो फिलहाल Israel में प्रेजेंट थे। दोस्तों इस virtual conference के आयोजन से पहले डॉक्टर एस जयशंकर ने Israel के फॉरेन मिनिस्टर Yair Lapid से भी मुलाकात किए थे, जिसके बाद बाकी दोनों देशों के फॉरेन मिनिस्टर अपने अपने देश से इस virtual conference में जुड़े। दोस्तों अगर देखा जाए तो ये जो चार देश है इनमें India एकमात्र ऐसा देश है जो चारों देशों के साथ ही इंडिविजुअल और अपने आप में बेहतरीन रिश्ता रखता है। भारत और यूनाइटेड अरब अमीरात का रिश्ता के बारे में तो आप लोगों को बताने का आवश्यकता नहीं है, जबकि Israel और भारत आज से नहीं बल्कि दोनों देशों के इंडिपेंडेंट से ही एक दूसरे के क्लोज तरीन एलाई है। Israel जहां पे भारत को कई सारे मामलों में मदद कर चुका है, तो वहीं पे भारत और Israel एक क्लोज तरीन डिफेंस एलाइज भी है। अमेरिका के बारे में आप लोगों को बताने का आवश्यकता नहीं है क्योंकि आप सब लोगों को ये भी पता होगा कि बीते कुछ सालों में भारत और अमेरिका के बीच में करीबी कितना बड़ा है और भारत और अमेरिका अब कितने महत्वपूर्ण और बड़े बड़े ऑर्गेनाइजेशनों का हिस्सा है। इवन जो इस क्वाड के गठन से पहले एक और क्वाड का गठन किया गया था, उसका भी प्रमुख भूमिका में भारत और अमेरिका है। दोस्तों Abraham एकॉर्ड को इस क्वाड के गठन के पीछे सबसे महत्वपूर्ण कड़ी के रूप में इसीलिए देखा जा रहा है क्योंकि इससे पहले यूनाइटेड अरब अमीरात और Israel के बीच में रिश्ता कभी भी नॉर्मल नहीं रहा। यूनाइटेड अरब अमीरात असल में एक ऐसे ऑर्गेनाइजेशन मतलब अरब लीग का हिस्सा है जो बेसिकली Israel विरोधी या फिर कहे तो Israel के घोर विरोधी है। अरब के कई सारे देशों के साथ Israel का पहले भी लड़ाई हो चुका है और इस कारण से अरब के देशों के द्वारा Israel को सही तरीके से मान्यता भी नहीं दिया जाता। पर दोस्तों डोनाल्ड ट्रंप के जमाने में जेरेड कुशनर के मध्यस्थता के कारण ही यूनाइटेड अरब अमीरात और Israel अपने बीच के दूरी को भुला के एक दूसरे के करीब आ सके। और दोस्तों Abraham एकॉर्ड को इसलिए महत्वपूर्ण बताया जा रहा है क्योंकि अगर ये नहीं होता तो किसी एक सिंगल ऑर्गेनाइजेशन में यूनाइटेड अरब अमीरात और Israel एकत्रित नहीं हो पाता, और अगर इन दोनों देशों को एकत्रित नहीं किया जाता तो मिडिल ईस्ट में इस तरीके के क्वाड का गठन करना अमेरिका या भारत के लिए पॉसिबल नहीं था। दोस्तों, वैसे तो अमेरिका पहले से ही मिडिल ईस्ट के क्षेत्र में प्रेजेंट था, लेकिन माना जा रहा है कि ये नया क्वाड के पार्टनरशिप के बाद Israel और India जैसे देश भी गल्फ रीजन में प्रमुख भूमिका निभा पाएगा। बेसिकली माना जा रहा है कि ये जो नया क्वाड है, इसका ऑपरेशनल एरिया कतर और अफ़गानिस्तान हो सकता है, जबकि इसके अलावा भी कई सारे अन्य गोल्फ के रीजन के ऊपर भी इस क्वाड के नया संस्था के द्वारा अपना डेवलपमेंट का और जियो प्रेजेंस को रखा जाएगा। दोस्तों, यूनाइटेड अरब अमीरात के तरफ़ से भारत और Israel के साथ मिलकर इस तरीके के संगठन का गठन करने के बाद एटलीस्ट ये कहा जा सकता है कि अब UAE के लिए पाकिस्तान जैसे देश और महत्व नहीं रखता है, बल्कि पाकिस्तान की जगह में UAE के द्वारा भारत को अब अधिक तरजीह दिया जा रहा है, जिसका एक एग्ज़ाम्पल ये भी है कि UAE की तरफ़ से हाल ही में कश्मीर में इन्वेस्टमेंट करने के लिए गवर्नमेंट ऑफ़ कश्मीर के साथ समझौता किया गया, जो बेसिकली कश्मीर के डेवलपमेंट के लिए और कश्मीर के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर और अन्य सेक्टर के उन्नतिकरण के लिए किया जाएगा। दोस्तों, कुल मिला के जहाँ पे QUAD 1.0 चाइना जैसे देशों के ऊपर लगाम लगाने के लिए और इंडो पैसिफिक को फ्री और ओपन रखने के लिए बनाया गया है, तो वहीं पे QUAD 2.0 मिडिल ईस्ट और सेंट्रल एशिया के क्षेत्र के अंदर आतंकी गतिविधि और आतंकी प्रस्त देशों के हरकतों के ऊपर लगाम लगाने के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को ही प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।